गांव के पुराने हवेली में रहने वाली राजकुमारी आदिति का दिल कुछ अलग था। उसने हमेशा जीवन के रहस्यों की तलाश की और भूतिया कहानियों का संग्रह किया। एक दिन गांव में हुए एक रहस्यमय हत्या ने उसकी जिंदगी को पूरी तरह से उलझा दिया। गांव वाले विचार कर रहे थे कि यह हत्या भूतिया शक्तियों के कारण हुई हो सकती है। आदिति ने इसे एक औरत की आत्मा की राह में नहीं आने दिया और खुद जांच में शामिल होने का निर्णय लिया। उसने एक पुराने बंगले का पता किया जिसमें कहा जा रहा था कि भूतिया आत्मा रात के समय वहां दिखती है। आदिति ने अपनी सहायिका राधिका के साथ वहां पहुंचकर एक चाकू लिया और रात के अंधेरे में उन्होंने बंगले की तरफ बढ़ते कदम रखा। बंगले के दरवाजे खुले और एक भूतिया साया उनके सामने आया। आदिति ने अपनी दृढ़ता से उसके पास बढ़ते हुए कहा, तुम्हें अपना रहस्य खोलना होगा। भूत ने दुखी आंखों से कहा, मैं एक समय की राजकुमारी थी जिसका प्यार किसी ने छीन लिया। मेरा दिल टूटा और मैंने खुद को मार दिया। मेरी आत्मा अब शांति नहीं पा रही है। आदिति ने सहमति देते हुए चाकू से उसकी आत्मा को मुक्त करने का निर्णय लिया। भूत की आत्मा ने आदिति को धन्यवाद दिया और वहां से गई। गांव वालों ने आदिति की बहादुरी की सराहना की और उन्होंने भूतिया मामले को सुलझाने के लिए उन्हें आभारी माना। आदिति ने उस गांव को राजकुमारी की स्थानीय नायिका बना दिया और भूतिया कहानियों का आधार बनाया।